दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं एक बेहतरीन से प्लान के। जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे होंगे, modern house design है। दोस्तों, आजकल ऐसे घर लोग बहुत ही पसंद कर रहे हैं। अगर आप एक, आपके पास छोटी सी जगह है तो आप एक बेहतरीन सा डिज़ाइन, बेहतरीन सा घर बनवा सकते हैं। तो इस मॉडल को आज हमने डिज़ाइन किया है, हमारा ही घर समझ लीजिए। और इस मॉडल को जो मैंने डेकोरेशन दिया वो भी बताऊंगा, साथ साथ जो front elevation है वो भी आप देख सकते हैं। और यहाँ पर जो मैंने आप ब्लैक कलर की वॉल देख रहे होंगे नीचे, तो यहाँ पर वुडन टेक्सचर है, ब्लैक कलर का जो वुडन आता है उसका टेक्सचर दिया है। साथ साथ ये ग्रिल वगैरह आप देख रहे हैं, ग्रिल का जो कॉम्बिनेशन है कुछ ईंटों का और कुछ आपके रेलिंग बनी हुई जो कि स्टील का बना हुआ है। और ये आपका कलर कॉम्बिनेशन भी आप देख सकते हैं। तो ओवरऑल इस मॉडल को डिस्कस करेंगे। अगर हम इसका टॉप व्यू आपको दिखाना चाहें तो टॉप से आप देख सकते हैं ऐसा आपको दिखने वाला है। ये जो आपको कट बने हुए हैं इस रेक्टेंगुलर कलर के, ये आपके घर की जो डिज़ाइन है उसको और खूबसूरत बना देते हैं। वहीं बात करें ऊपर वाले, ये आप जो गुमटी टाइप का देख रहे हैं, ये आपकी स्टेयर्स थी, उसको ढकने के लिए मैंने बना रखा है। इसके ऊपर आप पानी की टंकी, वाटर टैंक वगैरह रख सकते हैं, जिसमें घर में आपकी प्रॉपर सप्लाई होती रहेगी। तो आपको अगर हम बताना चाहें तो थ्री साइड क्लोज्ड मकान है, तीनों साइड से दोस्तों क्लोज्ड है, आप देख सकते हो। तीनों साइड इसके घर बने हुए, केवल फ्रंट से ही ये मकान ओपन है और फ्रंट से इसका डिजाइन ओवरऑल आप देख पा रहे होंगे। तो चलो इसी को डिस्कस करते हैं। डिस्कस करने से पहले अगर आपने अभी तक Small House Plan को दोस्तों सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कर लें, साथ साथ बेल आइकन जरूर दबा दें, इससे मेरे आने वाले सभी वीडियो आप लगातार देख सकें। Small House Plan पर आप दोस्तों एक बार जरूर विजिट करें। जब भी घर बनवाएं तो एक बार Small House Plan को विजिट करेंगे तो आपको एक नया आइडिया, नया लुक देखने को मिलेगा और आप उस लुक या आइडिया को देख करके अपने घर को प्लान कर सकते हैं। तो आज का जो मॉडल है इसका साइज की अगर हम बात करें तो 19 क्रॉस अड़तीस, उन्नीस बाई अड़तीस फीट में पूरा मकान बना है। 19 फीट इसका फ्रंट है और 38 इसका लंबाई रखा है मैंने। और यहाँ पर मैंने दो ही फ्लोर बनाए हैं, ग्राउंड फर्स्ट और सेकंड फ्लोर पर कुछ डिजाइनिंग का वर्क किया है। तो चलो स्टार्ट करते हैं सबसे पहले इसके ग्राउंड फ्लोर पर। तो ये दोस्तों इसका ग्राउंड फ्लोर है, आप देख पा रहे होंगे यहाँ से स्टेयर्स यहाँ से ऊपर जाएंगे। ये आपका मेन डोर है जो कि साढ़े छः फीट में डबल डोर बना हुआ है। ध्यान रखें ये डोर जो है डबल डोर में है, उसके ऊपर ग्रिल है। और ये देखिए ईंटों का टेक्सचर, ये आपकी नेम प्लेट लगी हुई है यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो आप जैसे एंट्री करते हैं यहाँ से तो सबसे पहले आपको गैलरी मिलती है लगभग साढ़े छः से सात फीट में अप्रॉक्स में। और उसी गैलरी से होते हुए जाएंगे और आपको स्टेयर्स जीना मिलता है जो कि आप अंदर से चढ़ते हुए आएंगे और आप ऊपर चढ़ते जाएंगे, बाहर की तरफ आएंगे और इधर आपका गेट लगा होगा छत पर, आप अपना टर्न होकर पहुंच जाएंगे। उससे पहले देखिए गैलरी जो मैं बता दूं, इसके बाद ये आपका एक गेस्ट रूम बना हुआ है। गेस्ट रूम को जो मैंने एंट्री दी गैलरी से आप देख पा रहे होंगे, इसमें मैंने सोफ़ा वगैरह लगा रखा है। ये देखिएगा सोफ़ा, टीवी वगैरह लगा हुआ है। और इस गेस्ट रूम से अटैच्ड एक लेट एंड बाथ भी मैंने दिया है, ये देखिएगा, जो कि गेस्ट रूम से आप एक्सेस कर पाएंगे इस लेट एंड बाथ को। हालांकि ये छोटा है लेकिन टेम्परेरी है। वहीं अगर आप आगे बढ़ते हैं तो ये आपको एक लेटेड बाथ और मिलता है जो कि बड़ा है और इसे आप सभी लोग यूज कर सकते हैं, क्योंकि इसका डोर जो है वो देखिए मैंने बाहर से दिया है, आप इसे यूज कर सकते हैं। वहीं बात करें आगे बढ़ते हैं तो ये आपका किचन एरिया है, जिसमें देखिए मैंने किचन में आपका पूरा डिजाइन टाइल्स वगैरह लगा रखे हैं और आपका स्लैब वगैरह भी दिया है। किचन में ये डोर और ये आपका विंडो प्रॉपर वेंटिलेशन के लिए। वहीं बात करते हैं पीछे की साइड तो आपको एक बड़ा सा बेडरूम मिलता है जो कि पूरा 19 बाई और 10 फीट का अप्रॉक्स है। 19 बाई मतलब 19 तो आपका पूरा प्लॉट का साइज था, चौड़ाई 19 पूरा कवर किया है, 10 फीट इसकी लंबाई कवर की है। और ये एक स्लैब बना दिया है, जो भी आ, आप देखते होंगे घरों में स्लैब बना रहता है, उसमें कोई भी ख़राब चीज़ है तो ऊपर रख दी जाती है, बहुत ही यूजफुल चीज़ें होती हैं। तो ये पूरा ग्राउंड फ्लोर इसका बना हुआ है, जिसमें सबसे पीछे एक बड़ा सा बेडरूम, आगे गेस्ट रूम, एक लेट एंड बाथ आपको अटैच्ड मिलता है और एक कॉमन मिलता है, और वहीं आपको एक किचन का एरिया मिल जाता है। ये आपका आंगन है, यहाँ पर आप बीच में जाल रखवाएंगे जिसमें प्रॉपर वेंटिलेशन घर का होता रहे। अब बात करते हैं इसके, ये तो ग्राउंड फ्लोर की बात होगी, बात करते हैं इसके फर्स्ट फ्लोर की। तो ये दोस्तों इसका फर्स्ट फ्लोर है। सबसे पहला फर्स्ट फ्लोर समझाने से पहले मैं बता दूं, ये तीन फीट का आगे छज्जा दिया है मैंने, आ, जो कि आप देख रहे हैं बालकनी टाइप की मैंने दी है। इसके बाद ये आपका एक बड़ा सा डोर और साइड में विंडो, बीच में आपके देखिए ये डोर दिया हुआ है और दोनों तरफ विंडो है और ये पूरा नीचे वाला टेक्सचर है और पूरा क्लोज्ड वॉल मैंने किया है। वहीं पर बात करें ये छज्जे पर देखिए क्या आपका पिंक कलर का डिजाइन जो कि यहाँ पर आप देख सकते हैं स्लोप है। इसके बाद ये एल शेप में पूरा बना हुआ है दोनों तरफ और ये आपकी ग्रिल है, ये वाइट कलर की पट्टियाँ आपकी लगी हुई हैं जो कि डिजाइनिंग के पर्पज़ से चीज़ें क्रिएट की गई हैं। तो ये अब अगर हम अंदर की बात करें तो आपका स्टेयर्स के नीचे ही स्टेयर्स हो जाएगा। सबसे पीछे वाला जो बेडरूम था वो सेम ही रखा है, बस यहाँ चेंज क्या हुआ है वो मैं आपको बता दूं, क्योंकि आगे जो बेडरूम था उसे हटा दिया, पूरा हॉल रखा गया है। अब ये आपका एक ओपन किचन यहाँ दिया है, एक लेट एंड बाथ, जो नीचे किचन वाला एरिया था ना वो जस्ट ऊपर लेट एंड बाथ बन गया है। इसका विशेष ध्यान रखें, अगर आप वास्तु के अकॉर्डिंग बनाना चाहते हैं तो आप फिर ये पॉसिबिलिटी ख़त्म हो जाती है। तो अगर आप ऐसा हॉल चाहते हैं तो ये आपका लेट एंड बाथ बन जाएगा, ये बेडरूम हो जाएगा, ये आपका ओपन किचन जो कि हॉल में बना हुआ है, बाद बाकी पूरा हॉल रहेगा। आप सोफ़ा वगैरह प्रॉपर तरीके से यहाँ पर अरेंजमेंट कर सकते हैं। तो ये तो ग्राउंड फर्स्ट फ्लोर हो गया। बात करते हैं, देखिए मैं जूम करके आपको दिखाता हूँ जिससे आपको प्रॉपर तरीके से और चीज़ें समझ में आए, बेहतरीन से देखने को मिले। अब ये देखिए फर्स्ट फ्लोर पर एक बेडरूम हॉल वगैरह बन गया। अब बात करते हैं इसके लास्ट फ्लोर। अब देखिए ये आपको लास्ट फ्लोर मिलता है। लास्ट फ्लोर पर चारों तरफ साढ़े तीन फीट का बाउंड्री वॉल, आगे आपका जो आपका जो स्टेयर्स था उसको ढकने के लिए डुग आपको बना रखा है मैंने गुमटी, और आगे का जो ग्रिल था वो सिमिलर है, बस आगे का ये टॉप व्यू आप देखिएगा, ये आपको यहाँ पर ब्लॉक टाइप के कटे मिल जाएंगे और ये आपका ग्रिल का कॉम्बिनेशन वैसा ही मिलता है जैसे कि फर्स्ट फ्लोर पर था। तो ओवरऑल अगर हम बात करें उन्नीस बाई अड़तीस फीट में बेहतरीन सा मॉडल, जो कि मॉडर्न आजकल घर बनवा रहे हैं लोग, पैसा काफ़ी front elevation में खर्च करते हैं। तो अगर आपको ये मॉडल अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर दें। किसी भी प्रकार का डाउट है तो कमेंट सेक्शन में जाकर पूछ सकते हैं। अगर आप इसका टू डी प्लान चाहते हैं, लेकिन वो हमारी पेड सर्विस है, टू डी प्लान का आपको पैसा पे करना होता है, उसके लिए आप हमें व्हाट्सएप पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, नंबर आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप हमें कॉन्टैक्ट करके इसका टू डी प्लान ले सकते हैं। वीडियो अगर आप पसंद आया तो प्लीज़ इसको शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर कर लें। Thanks for watching.